हेलो दोस्तों, welcome back to mister cars. मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप कुमार। दोस्तों आज हमारे पास में है इंडिया की one of the best cruiser bike. जी हाँ दोस्तों, हमारे पास सामने खड़ी है Honda H'ness. और ये दोस्तों इस गाड़ी के बारे में अगर आपको जानना है तो एक ownership review तो होना ही चाहिए। और आज हमारे साथ में नीलेश मिश्रा जी, जिनको ये गाड़ी गिफ्ट में मिली है। जी हाँ दोस्तों, इंडिया की one of the best cruiser bike और वो भी मिली हुई है गिफ्ट में। कैसे है मिली मिली कैसे मिली इनको गिफ्ट में, साथ में दोस्तों इस गाड़ी के बारे में एक एक चीज़ हम लोग जानेंगे इस वीडियो पर। लेकिन दोस्तों सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नहीं तो बहुत सारे आप वीडियो को मिस कर देंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले नीलेश जी, आपको बहुत बहुत बधाई हो आपकी नई गाड़ी के लिए।
Thank you sir, thank you sir.
तो एक छोटा सा पहले इंट्रो दे दीजिए अपना।
सबसे पहले मैं आपका बहुत शुक्रिया करना चाहूँगा जो आपने मुझे इस ऐसा प्लेटफॉर्म में बुलाया, अपने channel बुलाया।
Thank you
और सबसे पहले मैं एक स्टूडेंट हूँ, मैं मेरा अभी ग्रेजुएशन हुआ है और साथ में मैं कोई ना कोई काम देख रहा था, तो मैं साथ में मुझे एक ऐसा प्लेटफॉर्म पता चला कि मैं ज़मीन काम कर सकूँ।
जी, ओके। ओके।
पर जहाँ बाहर ऐसा हो रहा है काम, पर हमारा सिस्टम एक कैरियर प्लान डिज़ाइन में हुआ, सिस्टम बताया गया तो मैंने उसमें वर्क किया, मैंने अच्छा काम किया, तो कंपनी की तरफ से मुझे ये गाड़ी इनाम के तौर पे मुझे दी गई।
ओके, क्या बात है, बहुत सही है। मतलब अभी <laughs> ग्रेजुएशन कर रहे हो और इतनी तगड़ी गाड़ी वो भी गिफ्ट में मिली, भाई बहुत बड़ी चीज़ है। इवन आज के टाइम पे लोगों के लिए जो न्यू जनरेशन है उनके लिए एक मोटिवेशन है बहुत बड़ा। तो
बिल्कुल बिल्कुल। सबसे पहले मुझे तो ये गाड़ी दी गई थी कि, कि आपको बुलेट लेनी है। और हर आदमी का, हर लड़के सपना होता है कि मुझे गाड़ी लेनी है अगर क्रूज़र बाइक में तो बुलेट ही लेनी है।
ओके,
मतलब जी जी, उस मतलब दिमाग में आता नहीं कि बुलेट के अलावा कोई गाड़ी हो सकती है।
बुलेट का थोड़ा सा इस प्राइस में आ जाता है तो।
तो मैं ऐसे ही मेरे साथ क्या एक हुआ, मतलब मैं एक साकेत नगर गया हुआ था, Royal Enfield का वहाँ शोरूम है, तो वहाँ पे मैं गाड़ी टेस्ट ड्राइव करने गया था।
ओके।
तो पहले मेरे दिमाग में थी हंटर।
ओके।
जब मैंने हंटर टेस्ट ड्राइव करी तो वहाँ के बंदे ने कहा भैया आपकी हाइट पे ये गाड़ी सूट नहीं कर रही है, तो आपकी गाड़ी जच नहीं रही है, जबकि मुझे पसंद आ रही थी गाड़ी तब।
<laughs> हंटर की थोड़ी सी हाइट छोटी सी है जी।
जी जी, तो मैंने सोचा फिर मैं उसको चेक करता हूँ क्लासिक को। तो क्लासिक जब मैंने चलाई तो मुझे अच्छी लगी गाड़ी, तो मैंने कहा नो डाउट ये गाड़ी बेस्ट है, मुझे गाड़ी लेनी चाहिए क्लासिक, ठीक है।
क्लासिक, ओके.
तो उसके बगल में मैं जब सोचा कि देख, मैं बस लौट ही रहा था घर से, तो क्या हुआ, देख रहे हैं तो सबके पास एक गाड़ी क्लासिक है, सबके पास।
<laughs>
रोड में गया तो कम से कम 28-30 बार गाड़ी हमको दिख गई।
क्लासिक क्लासिक
हाँ, और मेरे अंदर पहले हमेशा से ऐसा कुछ है कि ऐसी कोई चीज़ लो जो आस पास किसी के पास हो ना,
मतलब समथिंग डिफरेंट होना चाहिए
मतलब कुछ यूनिक ऐसा करो करो मतलब किसी के पास ना हो। तो अगले दिन जब मैं बुकिंग कराने गया तब मेरा ध्यान गया कि उसके थोड़ा सा आगे बिग विंग का शोरूम भी है।
जी।
तो मैंने कहा ये क्या चीज़ है? मैंने इस गाड़ी के बारे में पता था, सुना हुआ था, यूट्यूब में बहुत देखा था, मुझे गाड़ी बिल्कुल पसंद नहीं थी ये गाड़ी।
हम्म। <laughs>
मुझे यूट्यूब में देखा बिल्कुल बेकार लगती थी गाड़ी, और जब बिल्कुल नहीं अच्छी लगती थी।
मतलब वीडियो में नहीं अच्छी लगती थी।
इसके अलावा मुझके इसकी दूसरी आती है आर एस, मुझे वो थोड़ी सी ठीक लगती थी। तो मैंने कहा पापा जी मुझे आर एस थोड़ी देखनी है गाड़ी।
अच्छा।
तो मैं पापा को लेके आर एस देखने गया, मैंने आर एस देखी, पर मेरा ध्यान इसके पास भी गया। उन्होंने मुझसे ये कहा अगर आपको, क्योंकि हमारा काम उन्नाव और कानपुर, लखनऊ, फतेहपुर ऐसे है, तो मेन हाईवे पे चलना है।
अच्छा अच्छा।
उन्होंने कहा अगर हाईवे पे चलना है तो ये गाड़ी आप सबसे बेस्ट है, इससे बढ़िया गाड़ी कोई नहीं है।
हम्म।
जी जी।
Honda H'ness है।
तो मैंने इसको टेस्ट ड्राइव ली और आर एस को भी ली, मगर ये गाड़ी ने मुझे सेटिस्फाई किया।
अच्छा। ऑन रोड ये कितने की पड़ी थी?
ये गाड़ी मुझे पड़ी है, ये इस गाड़ी है, इसका मॉडल जो टॉप मॉडल है, D L X pro chrome. जी जी।
इसमें वैसे आपको बता दें तीन मॉडल मिलते हैं, D L X, D L X pro and D L X pro chrome.
ji जी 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 जी।
तो ये सबसे टॉप मोस्ट का वेरिएंट है।
ये गाड़ी मुझे पड़ी थी ऑन रोड दो पैंसठ की।
दो लाख पैंसठ हज़ार की।
जी जी।
चलो ओके, बहुत सही।
जी।
आ, वैसे ये कब लिया था गाड़ी आपने ये?
ये गाड़ी मुझे अराउंड एक से डेढ़ महीना होने वाला है गाड़ी को।
एक से डेढ़ महीने।
जी जी।
कितने किलोमीटर चला ली गाड़ी को?
ये मेरी गाड़ी चल चुकी है बाईस से तेईस किलोमीटर, बाईस से तेईस सौ किलोमीटर चल चुकी है गाड़ी ये।
ठीक।
जी
मतलब ये गाड़ी एक ऐसी गाड़ी है जो कि आपके भी शौक पूरे करेगी, साथ में फैमिली की नीड को भी पूरी कर रही है।
जी।
कई बार मान लीजिए माता जी हैं या पापा हैं, साथ में अगर चलना चाहते हैं तो काफ़ी बेहतर है, उनको कोई दिक्कत नहीं होगी, जस्ट बिकॉज सीट का कंफर्ट बहुत ही तगड़ा मिल जाता है।
बेहतर गाड़ी, बिल्कुल बिल्कुल नहीं।
अब बात कीजिए थोड़ा सा गाड़ी के बारे में कि गाड़ी अब जैसा आपने वीडियो में देखा था कि भाई गाड़ी बिल्कुल पसंद नहीं आती थी, तो अब क्या है एक महीने चलाने के बाद में आपको कैसी लगती है गाड़ी ये?
मतलब मैं ये कहूँगा कि ये लैला है, मैं मजनू हूँ।
<laughs>
इस गाड़ी से मुझे मोहब्बत सी हो गई है।
ओ my God,
मतलब मैं इस गाड़ी के अलावा कोई भी गाड़ी चलाता हूँ तो मुझे वो अच्छी नहीं लगती।
अच्छी नहीं लगती, मतलब इतना ज़बरदस्त लगता है।
जी जी। जी जी। मैं मैं ये चाहूँगा कि सबसे पहले तो मुझे गाड़ी का जो कंफर्ट है बहुत अच्छा लगता है।
क्या अच्छा लगता है आपको इस गाड़ी में? ओके
मैंने नो डाउट मैं मेरे पास बुलेट भी थी, मैंने बुलेट भी खूब चलाई है। मेरे पास मेरे ख्याल से पाँच साल बुलेट रही है।
ओके
एक्चुअली वो भारी ज़्यादा है और उसमें इतना जब आप टूरिंग करते हो तो कंफर्ट उतना नहीं आता है। इसमें आप आपको टूरिंग करते हैं, लखनऊ तो मैं गया हूँ, मुझे बिल्कुल थकान नहीं हुई, नॉन स्टॉप गया हूँ, बिल्कुल थकान नहीं होती मुझे।
okay. कानपुर टू लखनऊ. वैसे अभी हम लोग कानपुर में, मैं खुद कानपुर का रहने वाला हूँ, और अगर कानपुर के बंदे कोई भी मुझे अपना Ownership review देना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना व्हाट्सअप नंबर दिया है, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं।
और उसके दूसरा पता चला मुझे क्या बुलेट में एनालॉग सिस्टम आता है, इसमें एनालॉग भी है प्लस डिजिटल भी दिया गया है।
जी।
जी जी।
दोनों चीज़ें।
उसमें क्या आजकल गाड़ियों में क्या होता है, आप माइलेज निकालते हो पर ये गाड़ी आपको अपना माइलेज बताती है। अगर आप इको मोड में इसको चलाते हो, वो आपकी गाड़ी बताए कि आपने इतना माइलेज इस टूरिंग पे या इस तरह ट्रैवल किया, इतना माइलेज निकाला है। तो सबसे बढ़िया।
ओके, मतलब हर ट्रिप पे हम आपको माइलेज बताएँगे पूरा था।
बिल्कुल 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 सही कहा। गाड़ी बहुत सबसे बढ़िया तो
अभी तक आपको ये माइलेज कितना दी है, हाईएस्ट माइलेज?
इसने मुझे हाईएस्ट दिया है, मैंने थर्टी एट तक का निकाला है।
थर्टी एट तक।
जब by the way company claim करती है फोर्टी फाइव।
वैसे कंपनी कितना क्लेम करती है? फोर्टी फाइव
कंपनी कहती है जब आपकी सेकंड या तीसरी सर्विस हो जाएगी तब ये गाड़ी आपको फोर्टी फाइव का देगी ऑन हाईवे।
ऑन हाईवे तक।
हाँ, और शहर में आपकी ये गाड़ी देगी पैंतीस के अराउंड।
ओके, तो मीन्स आपको भी थर्टी एट के आसपास मिला हुआ है।
जी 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 जी।
और नॉर्मल सिटी पर्पज़ से अगर देखा जाए तो सिटी में आपको थर्टी फाइव के आसपास मिल जाता है।
थर्टी हाँ तैंतीस से पैंतीस तक निकल जाता है आराम से।
अच्छा, गाड़ी की बैलेंसिंग कैसी है? भारी गाड़ी लग रही है, भारी लगता होगा बहुत भारी चलाने में, ऐसा कुछ लगता है क्या?
गाड़ी है भारी, पर जब आप चलाओगे तो आपको फील नहीं होगा।
हाँ। <laughs> ओके।
आपको लग रहा है कि गाड़ी आप बहुत आराम मतलब हल्की गाड़ी चला रहे हो, जबकि गाड़ी भारी है।
आ, वैसे इस चीज़ का कंफर्मेशन मैं आपको दे देता हूँ। अभी मैं इस गाड़ी को चला रहा हूँ, तकरीबन तीन से चार किलोमीटर मैंने इस गाड़ी को चलाया और पर्सनली मतलब मुझे बहुत मज़ा आई और बिल्कुल ऐसा लग ही नहीं रहा था कि मैं एक भारी गाड़ी को चला रहा हूँ। जस्ट मतलब ऐसा लग बहुत हल्की गाड़ी को चला रहे हो। और बैलेंसिंग तो मतलब इसकी बहुत ही अल्टीमेट है और बहुत ही बहुत आराम से आप इस गाड़ी को चला सकते हो, आपको ज़रा सा भी परेशानी नहीं होगी। इवन मैंने हंटर थ्री फिफ्टी भी चलाई है तो उसमें थोड़ा सा वो हल्का सा लगेगा भारीपन कंपेयर टू इसके हाइनेस के, लेकिन दोस्तों इसमें आपको बैलेंसिंग बहुत तगड़ी दी गई है, इस, इसका कंफर्मेशन मैं आपको देता हूँ। अच्छा, बात की जाए इंजन परफॉर्मेंस के बारे में तो वो आपको कैसा मिलता है इसमें?
इसमें एक्चुअली ये गाड़ी सबसे अच्छा टॉर्क प्रेजेंट करती है। थर्टी नैनोमीटर का टॉर्क ये देती है और इसकी पावर जब आप चलाएंगे फील करेंगे, मैं आपसे बोलूँगा नहीं, जब आप चलाएंगे तो इस गाड़ी में फील अपने आप हो जाएगा।
जी। मीन्स पावर के मामले में कहीं कमी नहीं मिलती आपको?
कहीं मुझे कहीं कमी नहीं लगी है।
ओवरटेक करने में कहीं पे तो कतई नहीं, सब जगह बढ़े है।
बिल्कुल बिल्कुल भी कतई नहीं। बुलेट से ये अच्छा पावर देती है और मेरे ख्याल से जितनी भी क्रूज़र बाइक हैं नंबर वन पे आती है मेरे हाइनेस।
हाँ। ओके।
जी।
और अगर बात की जाए वाइब्रेशन के बारे में तो हैंडल वगैरह में यहाँ पे कहीं वाइब्रेशन आपको फील होता है हाई स्पीड में ऐसा कुछ?
सब नहीं जी, सबसे बड़ी बात यही है कि आजकल क्या होता था, पहले जो क्रूज़र बाइक आती थी, जैसे बुलेट मान लेते हैं, तो उसमें वाइब्रेशन बहुत होता था।
बिल्कुल।
जब गाड़ी आपकी अस्सी के ऊपर सौ के ऊपर जाती थी तो आपका हैंडल में वाइब्रेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता था। पर जी जी, पर उस मामले में होंडा ने ये दिक्कत पूरी ख़त्म कर दी है।
और वो काफ़ी दिक्कत भी करता है राइडिंग में तो।
इस गाड़ी की वाइब्रेशन बिल्कुल ख़त्म है, बिल्कुल वाइब्रेशन नहीं है। और सबसे बढ़िया है कि आपका होंडा का इंजन है, तो होंडा से अच्छा रिफाइनमेंट तो कौन देगा।
जी। और वो काफ़ी बेहतर मिल जाता है रिफाइनमेंट।
जी जी।
अच्छा, अगर बात की जाए गियर के बारे में तो आपने इसमें जो पांचवा गियर है आप कौन से स्पीड में डालते हैं, कैसे कैसे?
एक्चुअली मेरे हिसाब से अगर आप नॉर्मल ड्राइव करते हैं तो पाँचवें गियर की आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी।
अच्छा,
चौथे गियर में ये गाड़ी 110 तक जाती है और आपको लगेगा नहीं कि आपको पांचवा गियर डालना चाहिए।
तो आपने अभी तक पांचवा गियर डाला ही नहीं है?
मैंने पांचवा गियर ट्राई किया है, मैंने अस्सी पे ट्राई किया, पर ऐसा लगता है कि पांचवा गियर फंसता है।
<laughs>
हाँ, पांचवा गियर बना है वो ज़्यादा हाई स्पीड के लिए, 110, 120, 30, 40।
अच्छा, यानी कि हंड्रेड प्लस पांचवा गियर है।
जी जी, पाँच अगर सौ के ऊपर जाते हैं तो पांचवा गियर डालिए, वरना मत डालिए। जी जी।
ओके, मतलब तो ये चीज़ काफ़ी मतलब यूनिक है कि पांचवा गियर इसमें हंड्रेड के ऊपर डालते हैं और काफ़ी ज़्यादा मतलब बेहतर भी है इंजन वाइज अगर देखा जाए तो।
जी बिल्कुल।
अच्छा, लाइट का थ्रो कैसा है इसका?
लाइट का थ्रो ठीक है मेरे हिसाब से, पर रात के लिए बिल्कुल मेरे हिसाब से नहीं है।
सही नहीं है।
इसका एक ही डाउन ग्रेड है बस लाइट का।
अच्छा, लाइट का मतलब एक ये डीमेरिट में आ जाता है जो आपको लगता है कि थोड़ा सा इसे इम्प्रूव करना चाहिए।
जी जी, लाइट इतना मुझे पसंद नहीं आया।
अच्छा, हाई बीम में चालू करके देखा तब भी?
हाई बीम में भी इसका थ्रो है जो वो सब या मेरे ख्याल से सफ़ेद लाइट है उसके मारे हो रहा हो, हेलोजन की बात अलग हो जाती है, पर इसमें मुझे थ्रो इतना मज़ा नहीं आया।
ओके।
लाइट थोड़ी सी मतलब इनको डिसअपॉइंट कर रही है, जैसा कि उन्होंने खुद बताया। जो चीज़ अच्छी है वो अच्छी है, और जो थोड़ी सी कमी है उस चीज़ को कमी बताए। अच्छा, लाइट के अलावा और कुछ गाड़ी में कोई आपको कमी लगी है कि जो कंपनी को थोड़ा सा बेहतर करना चाहिए?
गाड़ी में थोड़ा सा मुझे मेरे ख्याल से पिलियन का जो कंफर्ट है थोड़ा सा इसको चेंज करना चाहिए, थोड़ा सा और अच्छा करना चाहिए।
हाँ, क्या दिक्कत आती है तो?
अगर मैं टूरिंग करता हूँ, जब पापा चलाते हैं, मैं पीछे बैठ गया तो थोड़ा सा अनकंफर्टेबल महसूस होता है।
हाँ हाँ, ओके, लॉन्ग टूर पे तो और भी ज़्यादा तो।
जी जी। जैसे जैसे पहले वाला मॉडल आता था उसका सीट का कंफर्ट बहुत अच्छा था, पर इसका मुझे थोड़ा सा अभी समझ में नहीं इतना आ रहा।
हाँ, कंफर्ट नहीं, क्या स्टफनेस ज़्यादा है थोड़ी सी?
नहीं, थोड़ा सा हाँ।
ओके, और बाकी सस्पेंशन कैसे हैं गाड़ी के?
सस्पेंशन बहुत प्यारा है, मेरे ख्याल से बहुत प्यारा है। आप गड्ढा पत, गड्ढे पता नहीं चलेंगे। जी जी बिल्कुल, बहुत अच्छा है।
इतना ज़्यादा अच्छा है।
एक्चुअली मेरी मम्मी बैठती है, अगर मेरी मम्मी ने कह दिया कि गाड़ी बहुत अच्छी है तो वो आरामदायक गाड़ी है।
और हाँ। <laughs> ये बात तो सही है, अगर फैमिली में मतलब कि मम्मी से बेहतर तो कोई नहीं बता सकता, क्योंकि उनको बहुत आराम चाहिए होता है और बेहतर एक्सपीरियंस तो वही बता सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
वेल नीलेश जी, इसका ब्रेकिंग सिस्टम कैसा है?
इसका ब्रेकिंग सिस्टम बहुत अच्छा है। कंपैरिजन में मैं कंपैरिजन में बिलीव करता हूँ।
हाँ।
अगर मैं बुलेट से कंपैरिजन करूँ तो उससे बहुत अच्छा है इसका ब्रेकिंग सिस्टम।
ओके,
सबसे बड़ी बात यह है कि इस सेगमेंट में आपको कंपनी ट्रैक्शन कंट्रोल देती है, जो कि मेरे ख्याल से पाँच लाख के नीचे बाइकों में नहीं आता है। आपको भी गाड़ी उठा लीजिए, ट्रैक्शन कंट्रोल किसी में नहीं मिलेगा।
और ये काफ़ी बेहतर है मतलब ब्रेक।
सबसे बेहतर है गाड़ी। एक
और कितना कितना पेट्रोल कितना आ जाता है इसमें टैंक में?
पेट्रोल में इसका जो टैंक है पंद्रह लीटर का है, और जो बाकी क्रूज़र बाइक होती हैं बुलेट मान लेते हैं तो उसमें तेरह लीटर का आता है। इसका टैंक भी उससे बड़ा है।
इसमें काफ़ी ज़्यादा मिलता है।
जी, टैंक भी उससे बड़ा है।
<laughs> अलग अलग मोड मिल जाते हैं और टायर की विड्थ भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी मिल जाती है।
जी जी। इसका जो जो फ्रंट का टायर है ये आपका उन्नीस इंच का है, और जो बैक का है वो अट्ठारह इंच का है। जो पीछे टायर की आपकी चौड़ाई है वो आपको मतलब बुलेट के कंपैरिजन में उससे चौड़ा टायर मिलता है।
और काफ़ी चौड़ा भी है तब। तो ये सारी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा प्लस पॉइंट बताती हैं Honda H'ness को लेके। और बहुत सारे लोग शायद Honda H'ness को नहीं देखे होंगे, Royal Enfield के सिर्फ नाम से ही हंटर 350 या बुलेट खरीद लेते हैं, लेकिन इसको भी एक बार देखना चाहिए, कहीं ना कहीं अंडररेटेड गाड़ी है थोड़ा सा।
जी जी बिल्कुल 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 सही कहा। बिल्कुल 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 बिल्कुल। मैं ये कहना चाहूँगा बस, अगर आपको गाड़ी लेनी है, अगर आपको क्रूज़र बाइक की इच्छा है तो इसको एक बार ज़रूर टेस्ट ड्राइव करिए। आप ये यकीन मानिए, बुलेट आने वाले सालों में बुलेट का आप नाम भूल जाओगे।
बिल्कुल सही, मतलब बाद में आपको रिग्रेट ना हो कि आपका दोस्त ले आए और पता चले जब आपसे बोले कि भाई एक बार चला के देखो, तो उस टाइम लगे कि यार काश मुझे ले लेना चाहिए था।
जी जी बिल्कुल
तो ये वाली चीज़ शायद आपके साथ में नहीं होगी अगर आप पहले टेस्ट ड्राइव ले लेंगे तो।
सही कहा।
अच्छा, गाड़ी में और फीचर आपको क्या अच्छे लगते हैं बहुत सारे? जैसे मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे यहाँ पे कीवर्ड्स आपको दिए जाते हैं, अलग-अलग बटन्स बहुत सारे दिए गए हैं।
सबसे बड़ पहली बात, गाड़ी में आपके पहले तो ब्लूटूथ भी आता है, ठीक है।
ओके।
आपके में ट्रिप ए दिखाता है तो कि आप कितने किलोमीटर चल चुके हो, आपका ट्रिप बी दिखाता है, और साथ में आपका ये ट्रिप ए का एवरेज भी दिखाता है। अगर आपने इतने किलोमीटर चले हो तो आपका माइलेज क्या निकला।
ओके।
जैसा अभी लिख के आ रहा है कि अट्ठाईस का माइलेज ये दे रही है, क्योंकि मैं अभी भगा के गाड़ी आया हूँ तो उसको माइलेज का बिगड़ गया है थोड़ा सा।
ओके,
और साथ में आपका रेंज दिखाता है, बैटरी क्या वोल्टेज दिखाता है और साथ में आपका कितना गाड़ी चली है, सारे फ़ंक्शन है।
मतलब कार की तरीके सारे फ़ंक्शन आपको देखने के लिए मिलते हैं।
और सबसे बड़ी बात ये इसमें ट्रैक्शन कंट्रोल भी गाड़ी में दिया गया है।
ये तो बहुत अच्छा है।
सबसे बड़ी बात कि इस, इस सेगमेंट में किसी भी गाड़ी में ट्रैक्शन कंट्रोल नहीं आता है।
अच्छा, इसमें कितने मोड मिलते हैं आपको?
इस गाड़ी में दो मोड मिलते हैं, इको स्पोर्ट, स्पोर्ट इको लिख के आता है पर स्पोर्ट लिख के नहीं आता है। जब सौ के ऊपर जाती है पर गाड़ी में जब पाँचों के डालोगे आप तब एक चेंजमेंट आपको लगेगा।
ओके। हाँ।
एग्जॉस्ट का साउंड, हाँ एग्जॉस्ट का साउंड इतनी तेज मतलब चेंज हो जाता है बिल्कुल, इतना अच्छा प्यारा साउंड आता है।
बूस्ट आता है।
और गाड़ी की जो परफॉर्मेंस है बहुत अच्छी हो जाती है, गाड़ी बहुत तेज भागती है।
एक बार एक बार गाड़ी ऑन कीजिए, मैं आपको इसका एग्जॉस्ट का साउंड आपको सुनाता हूँ। न्यूट्रल देख लीजिएगा। तो दोस्तों सुन सकते हैं आप साउंड। ये कुछ टोटल कीजिए अच्छे से। दोस्तों ये है Honda H'ness का साउंड, आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा है और काफ़ी ज़बरदस्त लगता है, मज़ा आती है। और यहाँ पे देख सकते हैं आई थिंक डुअल हॉर्न इसमें मिलते हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा बेहतर मिल जाते हैं।
जी जी जी।
अच्छा, गाड़ी का लुक तो मेरे को बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है हर तरीके से देखने के लिए। अच्छा, दूसरा चीज़ ये बताइए कि ये गाड़ी जैसे एक लाख पैंसठ हज़ार के आसपास में पड़ी, इसमें आपको कितनी वारंटी, क्या क्या चीज़ें मिली हुई हैं?
जी। इसकी मुझे वारंटी मिली है तीन साल की।
तीन साल की, ओके।
जी जी। और तीन तीन सर्विस मुझे फ्री मिली है। एक्चुअली मैंने जब लिया था दो सर्विस फ्री देते हैं वो लोग, पर मैंने उनको ऑफ़र के तहत लिया था, उन्होंने मुझे एक सर्विस और फ्री दे दी।
हाँ। ऑफर के थे। <laughs> क्या बात है, बहुत अच्छी बात है।
हाँ।
तो
तो सबसे अच्छा मुझे ये लगा था कि बिग विंग की जो कस्टमर को देखते हैं ऐसे है, बहुत अच्छा लगा।
कस्टमर मतलब गाड़ी जब आप ले रहे थे डीलर, तो कस्टमर के मतलब जो उन लोगों की सर्विस थी वो बेहतर थी, सारी चीज़ें।
जो उनका रिलेशन है, सर्विस बहुत बेहतर थी। मैं होंडा गया था, मैं उसमें Royal Enfield गया था, तो उन्होंने उनका ऐसा बिहेवियर था, लेना है लो वरना आप जाओ।
ओके।
<laughs> उन्होंने मतलब बिल्कुल कोई ध्यान नहीं वहाँ, क्योंकि एक्चुअली क्या है, Royal Enfield का नाम हो चुका है।
इतना खतरनाक है।
आप हाँ नाम से बिकती है, आपका जैसा बिहेवियर हो गाड़ी तो आदमी लेगा ही।
वो नाम से बिकती है।
पर होंडा में रिलेशन बहुत अच्छा दिया है, आप गए आपको तुरंत अच्छा आपका रिस्पेक्ट करते हैं। आप जितनी बार भी टेस्ट ड्राइव लीजिए कुछ नहीं कहते हैं। Royal Enfield में मैंने दो बार टेस्ट ड्राइव ले ली थी, तो उसमें उनका उनका मुंह बन गया था कि आप बार बार क्यों ले रहे हो भैया, एक बार डिसाइड नहीं कर पा रहे हो। तो उसमें ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी थी।
अच्छा, इसके अलावा जावा वगैरह में आपने टेस्ट ड्राइव लिया था?
मैंने जावा का फोर्टी टू देखी थी और येज़दी की रोस्टर भी देखी थी मैंने। तो रोस्टर भी गाड़ी बहुत अच्छी है, रोस्टर गाड़ी बहुत अच्छी प्यारी गाड़ी है, पर उसका जो मुझे उसका जो मुझे बैठने का तरीका था, कंफर्ट, वो मुझे समझ नहीं आया।
हाँ।
उसका हैंडल जो था थोड़ा सा इससे ऊंचा था और साथ में देखा जाए तो उसका जो साइलेंस एग्जॉस्ट है बहुत नीचे था।
हम्म।
मैंने टेस्ट ड्राइव ली और मैंने इसको थोड़ा इसको लिटा के मोड़ा तो उसका एग्जॉस्ट ज़मीन में टच कर रहा था।
ओके, तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा दिक्कत महसूस हुआ।
तो अब मुझे थोड़ा डाउट हुआ।
क्योंकि मुझे गाड़ी थोड़ी सी ऊँची पसंद है और एक्चुअली थोड़ा लंबा हूँ तो मुझे गाड़ी इतनी लंबी पसंद है, ऊँची गाड़ी हो।
<laughs> तो उसके लिए आपके लिए बहुत ही परफेक्ट है।
जी जी। परफेक्ट गाड़ी मेरे लिए।
सो, आपको एक ही निगेटिव पॉइंट लगा वो है इस गाड़ी का लाइट, बाकी सारा कुछ बेहतर है पिलियन का।
बिल्कुल बस प्लेन का थोड़ा कंफर्ट इसका अच्छा हो जाए तो गाड़ी से बेस्ट कोई गाड़ी नहीं मार्केट में।
तो होंडा अगर इन दो चीज़ों पे ध्यान देगा तो आई थिंक काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो सकती है। तो दोस्तों ये वीडियो उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आया और आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। मतलब अगर फिर भी आपका कोई डाउट रह जाता है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, नीलेश जी उन सारे डाउट को आपको क्लियर करेंगे। तो thank you so much Nilesh ji, आपने बहुत अच्छे से बताया गाड़ी के बारे में।
Thank you sir, thank you sir. बिल्कुल सर।
तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट के साथ में। Thank you so much.